खबर जालॉन से जहां नगर जालॉन में पूर्व विधायक दयाशंकर वर्मा की उपस्थिती में बूत एवं सेक्टरों की समीक्षा की गई जिसमें नगर जालॉन के दो सेक्टरों में भूत अध्यक्ष एवं सेक्टर प्रभारी सहित समाजवादी पार्टी के द्वारा नामित पर्यवेक्षक के सहयोग से जिला अध्यक्ष नवाब सिंग यादव के निर्देश पर बढ़ाय जा रहे वोटों के कार्य को बहुत अच्छी तरीके से संपन क कराया इस मौके पर पूर्व नगर अध्यक्ष रिकवाल मंसूरी एवं तमान समाजवादी पार्टी के सदस्य मौजूद थे बता दे की पिछले कई दिनों से समाजवादी पार्टी की ओर से चलाए जा रहे भूत सेक्टरों पर वोट जोड़ो अभियान तेजी से चल रहा है इसको लेकर आज जालोन में भी यह कार्य किया गया जिसमें आज पूर्व मंत्री दयाशंकर वर्मा एवं पूर्व नगर अध्यक्ष रिकवाल मंसूरी एवं तमाम समाजवादी पार्टी के नेता मौजूद रहे आज नगर जालोन में हमारे बहुत दी लोग प्रिये विदायक रहे दैसंकर वर्मा जी की उपस्तिती में नगर जालोन के चार सेक्टरों में नगर जालोन को माटा गया है उसमें आज दो सेक्टर समाजवादी पार्टी के नेताओं एवं कार करताओं भूत अध्यक्ष और सेक्टर प्रवारी के सयोग से सब बूढ हुए हैं इसमें सेक्टर संख्या एक जिसका परवेक्षक मैं स्वहम भी था इकबाल मंसूरी उसके सेक्टर प्रवारी हमारे इसाग मंसूरी साहब रहे हैं और सेक्टर खंडे राओ एक संख्या पूरी हुई है दूसरा सेक्टर हमारा संख्या दो थी जिसके सेक्टर प्रवेक्षक जो हमारे थे वो पूर चेर्मन मांसिंग वर्मा जी थे इसके सेक्टर प्रवारी हमारे नगर जालों के सवासद विनेश रिवास्तावुजी थे जो स्याना के नाम से सेक्टर है इन दोनों सेक्टरों के आज समीक्षा मानि दैसंकर वर्मा जी के द्वारा की गई इसमें भूत अद्यक्षों को और समाजवादी पायटी के कारकरताओं के द्वारा एक बैठक आयुजित की गई थी जिसमें दैसंकर वर्मा जी के द्वारा उन समस्त सेक्टर प्रवारियों भूत अद्यक्षों को धन्नबाद दिया गया और उनसे अपेक्षा की गई है कि आ मानने वाले 2022 के चुनाव में इसी तरही के से लगकर मानने अखले से आदाउजी को पुना उस्तर प्रजिस का मुखंत्री बनाने का काम करेंगे इसके लिए हमने यहां आए तुछ जालवन वालों ने इना एक जगा एक खत्ता होकर बूर्थों का शमीच्छा हमारे एकवाल मनसूरी जी ने किये और उनके साथ सभी बूत के आदमी आये थे उन्होंने बताया अपना-पना काम के हर एक बूत पे काम हुआ है और उन्होंने जो है सब बूत पे अपने बूत बढ़ाए है तो इसलिए हमने उनके कामों को देखते हुए हम सभी बूत परवारी जितने थे उनको मैंने धन्वाद दिया और कहा कि दो हजार बाइस में चुनाओ होने वाला है आप मेहनत कर रहे हैं निश्य हमारे मुखमंती अकलेश एदब दुबारा मुखमंती बनेगे यह हमें विश साथ मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी बहुत धन्वाद की पाथ है कि पहले भी आपने मेहनत की और आज भी मेहनत बहुत तंडीक तरह से कर रहे हैं पूरई बिदान सवा के चालोन में लगातार बोटों को बनाने का कारती यह थी चला है बूट भाई बूद बोट बनाए जा रहा है जिसमें द्याश शंकर वर्मा पूर बिदायक ने जाके बूद पर रिक्षा किया और मालुम किया कितने बोट अब तक बन चुके हैं वहीं उनके साथ में पूर्म नगरत द्याख्श अकबाल मंसुरी भी मौद रहे जो ने बूट सेक्टर पर जो बोट का कार कर रहे हैं जो बोट बनाने का कारती यह से चला है उस पे जो उनके समाजवादी पालिटी के कार करता है मुझूद है उनकी उन्होंने जम कर तारिफ की और कहा इसी तरीके से कार रहेगा समाजवादी जरूर जीता है